हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? इस वीडियो में बात करेंगे B N versus Z M Dream eleven stats plus info, यानी कि बांग्लादेश और जिम्बाब्वे के बीच में जो आज मैच खेला जाएगा उसकी बात करेंगे। आज के दिन में तीन मैच है। ये सुबह भारत अनुसार टाइम साढ़े आठ बजे आपको मैच मिलेगा। इसके बाद भी दो मैच है जिसपे भारत का भी मैच है। ज़रूर कोशिश रहेगी कि वीडियो मिले, भारत वाले की तो पक्का मिलेगी, दूसरे के भी अगर आप अच्छे से सपोर्ट करते हो कोशिश पूरी रहेगी कि उस मैच की भी वीडियो आए। सो आप चैनल में सब्सक्राइब करके रखिए, बेल आइकन प्रेस करके रखिए अगर आप यहाँ पे वर्ल्ड कप के मैचेस में इंटरेस्टेड है तो। और वर्ल्ड कप के बाद भी हम रेगुलर मैचेस कवर करने वाले हैं, सो ज़रूर सब्सक्राइब करके रखो, बेल आइकन प्रेस करके रखो और यहाँ पे टेलीग्राम में जुड़ जाओ। टेलीग्राम में जुड़ने का एकमात्र जरिया है आपके पास, एक्चुअली एक नहीं यार दो जरिया है। एक तो आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो लिंक है उससे आप ज्वाइन कर सकते हो, दूसरा आप क्या कर सकते हो, आप दूसरा जा सकते हो टॉप के कमेंट में, सबसे ऊपर के कमेंट में, वहाँ पे मैंने पिन किया हुआ है कमेंट, उसमें मेरे ही कमेंट में आपको लिंक भी मिल जाएगा। तो सबसे आसान तरीका डिस्क्रिप्शन या सबसे ऊपर के कमेंट से आप टेलीग्राम में जुड़ जाओ। वेन्यू की बात करते हैं दोस्तों, ये जो बांग्लादेश जिम्बाब्वे का मैच है द गाबा ब्रिस्बेन में होगा। वर्ल्ड कप में यहाँ पे पहला मैच है, तो विकेट के बारे में जानना ज़रूरी है। मेरे हिसाब से बहुत अच्छा सरफेस है बल्लेबाजी के लिए, रन्स हैं इसमें, अच्छा बाउंस भी है, यानी फास्ट बॉलर्स को सपोर्ट है। लेकिन आपको मैं एक चीज़ और बता दूं कि यहाँ पे बांग्लादेश और जिम्बाब्वे का हो सकता है लो स्कोरिंग मैच चले जाए। इनकी हिस्ट्री में भी ऐसे काफ़ी मैचेस हुए हैं और मुझे लगता है कि दोनों ही टीम्स बॉलिंग में ज़्यादा अच्छी है रेदर देन बल्लेबाजी। अब यहाँ आप ज़्यादा मैचेस देखोगे तो सिक्सेस और हीट के मैच में आपको 170 स्कोर भी दिखा, यहाँ 160 दिखा, यहाँ 140 दिखा, यहाँ 200 क्रॉस या 196 क्रॉस। रन्स बने हैं। 73 में से 40 विकेटें फास्ट हो गई थी, 28 स्पिन को। ऐसा नहीं है स्पिन को विकेट नहीं गई, लेकिन ज़्यादा फास्ट हो गई। ठीक है पीयूष भाई, समझ गए बीबीएल में क्या हुआ था, बिग बैश का मैचेस है लास्ट ईयर के, आपने बता दिया। लेकिन जो यहाँ पे लेटेस्ट टी ट्वेंटी इंटरनेशनल हुआ ऑस्ट्रेलिया और वेस्ट इंडीज़ का, पंद्रह में से तेरह विकेटें फास्ट हो गई। वार्नर ने पचहत्तर की उस मैच में, लेकिन स्टार्क ने चार विकेट भी निकाले। तो कोशिश रहेगी टॉप ऑर्डर के बल्लेबाज और फास्ट बॉलर्स, इसीलिए मैंने आपके लिए ये लिखा है। और वार्म अप मैचेस भी दोस्तों यहाँ पे हुए थे। वार्म अप मैचेस में इंडिया ऑस्ट्रेलिया का भी मैच आपको ध्यान होगा हुआ था। यहाँ पे केन रिचर्डसन ने चार विकेट निकाली थी। तो आप समझ सकते हो डेथ बॉलर्स यहाँ अच्छी विकेट निकालते हैं और उनमें से तीन मैचेस में दोस्तों 160 प्लस स्कोर हुआ है। चार जो वार्म अप थे उसमें एक न्यूजीलैंड का मैच था जिसमें 160 क्रॉस नहीं हुआ था, बाकी सब में हुआ है। ठीक है, अब बांग्लादेश और जिम्बाब्वे का हेड टू हेड देखते हैं दोस्तों। आपस में इन दोनों टीम्स की रिच हिस्ट्री है, बहुत मैचेस है, उन्नीस मैच खेले हैं, बारह बार बांग्लादेश जीता है, सात बार जिम्बाब्वे। दिल चाहता है दोस्तों पर्सनली ये मैच जिम्बाब्वे जीते, क्योंकि भाई जिम्बाब्वे पिछला मैच पाकिस्तान को हरा के आ रही है और अगर वो ये मैच हार जाते हैं तो वो लगभग बाहर हो जाएंगे। लेकिन अगर वो जीतते हैं तो एक बहुत इंटरेस्टिंग स्टेज हो जाएगा ये वाले मैचेस में, ये वाले ग्रुप में। ठीक है, क्योंकि सौम्या सरकार ने यार दोस्तों हेड टू हेड में अच्छा स्कोरिंग किया है, डिफरेंशियल बन सकते हैं। दस मैच में टू नाइन्टी एट रन और तीन अर्धशतक हैं। लिटन दास नौ मैच में टू नाइन्टी फोर और तीन अर्धशतक हैं। शाकिब बारह मैच दो सौ तैंतीस, ठीक है, और एक अर्धशतक है। वेस्ले मधेवेरे आठ मैच दो सौ तीस, तीन अर्धशतक है। भाई वेस्ले मधेवेरे ने बांग्लादेश को काफ़ी अच्छे रन किए हैं। सिकंदर रजा पंद्रह मैच दो सौ बाईस रन, दो अर्धशतक, लेकिन भाई टॉप फॉर्म में है सिकंदर रजा। रेयान बल आठ मैच दो सौ तेरह, यहाँ पे रहमान साहब है आठ मैच में एक सौ नब्बे, लेकिन सब्बीर रहमान के खेलने के चांसेस कम है। Then Sean Williams पंद्रह मैच एक सौ छियासी, आफिफ हुसैन दस मैच वन सेवेंटी सिक्स, एवरेज भी अच्छा है, हाफ सेंचुरी भी अच्छी है, तीन बार बल्लेबाजी आई ही नहीं।
विकेट्स में मुस्तफिजुर बारह मैच बाईस विकेट, शाकिब ने बारह मैच सोलह, यू कोंगवे दस मैच दस, मुसदिक छह मैच आठ, वेलिंगटन मस्काकाड्जा आठ मैच सात, मोहम्मद सैफुद्दीन सात मैच सात, सिकंदर रजा पंद्रह मैच सात, शोरीफुल इस्लाम पाँच मैच छः। पिछला हेड टू हेड देखोगे, जिम्बाब्वे ने दस रन से जीता था, रियान बर्ल ने चौवन किए थे, ल्यूक योंगवे ने पैंतीस, आफिफ ने थर्टी नाइन, मेहंदी हसन बाईस और दो विकेट, विक्टर न्यूची तीन विकेट, ब्रैड इवेंस दो विकेट और हसन महमूद दो विकेट। ब्रैड इवेंस बहुत तगड़े बॉलर हैं और बल्लेबाजी में भी आपको पॉइंट दे सकते हैं। बांग्लादेश के प्लेयर रोल्स आप देख लो दोस्तों, इसमें बहुत आपको विकल्प मिलेंगे। लेफ्ट हैंडर्स में भी आपको काफ़ी विकल्प मिल रहे हैं, जैसे आफिफ हुसैन, सौम्य सरकार, नजमुल हुसैन शंतो, शाकिब, और ये खेल भी रहे हैं। मोहम्मद सैफुद्दीन भी है, बट ये टॉप फोर वाले खेल रहे हैं, जिससे आपको क्या पता लगेगा ऑफ स्पिनर काम के हैं। सिकंदर रजा माय गॉड इस मैच में भी काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस दे सकते हैं, लेफ्ट हैंडर्स हैं इस वजह से। बांग्लादेश की probable eleven, Najmul Hossain Shanto, Soumya Sarkar openers left handed हैं, दोनों में से ज़्यादा सॉलिड परफॉर्मेंस अभी तक नहीं आई है। लिट्टन दास नौ और चौंतीस, शाकिब सात और एक, आफिफ अड़तीस और एक, मेहंदी हसन मिराज ग्यारह रन। एक लौते मैच में नूरुल हसन तेरह दो, मोसदिक बीस नवाज और जीरो, टस्किन जीरो दस, हसन महमूद जीरो जीरो और मुस्तफिजुर ने नौ रन किए। बॉलिंग में एक मैच खेले मेहंदी हसन, तीन ओवर किए, विकेट नहीं विकेट नहीं मिला। मुसदिक ने दो मैच में तीन ओवर विकेट नहीं मिला। मुस्तफिजुर दोनों मैच में चार चार ओवर, शानदार बॉलर हैं लेकिन विकेट नहीं मिला। टस्किन को पांच विकेट मिले हैं, हसन महमूद को तीन विकेट मिले हैं, शाकिब को तीन विकेट मिले हैं, आफिफ को एक ओवर एक विकेट मिला है, सौम्या को तीन ओवर एक विकेट मिला है। पिछले मैच में उन्होंने सौम्या ने बॉलिंग नहीं करी। वार्म अप में भी इनके बढ़िया रन तो नहीं आए थे, लेकिन बॉलिंग में इनके तस्किन अहमद और हसन महमूद और शाकिब ने विकेट निकाले थे। ये बांग्लादेश के फुल स्टैट्स पर इन्फो है, हर एक प्लेयर का रिकॉर्ड आपको दिख रहा है। इसके मैच में आपको ज़्यादा हमेशा ध्यान रखना, शाकिब हमेशा की रहेंगे, मुसदिक, मेहंदी हसन मिराज जो भी खेलता है वो की रहेगा। अगर मेहंदी खेले मैं उन पर ज़्यादा अपनी टीम में कोशिश करता हूँ लेने की, दोनों ही वैसे अच्छे हैं। Then Mustafizur, Taskin इनके मेन बॉलर्स हैं, सपोर्ट में आपको हसन महमूद दिख जाएंगे। ये बेसिकली इनकी टीम की कहानी है। बल्लेबाजी will rely around Litton Das, Afif Hossain and Shakib Al Hasan. दोस्तों अगर मैं जिम्बाब्वे के प्लेयर रोल्स की बात करूं, मुझे इनकी टीम अच्छी लग रही है, हालांकि काफ़ी ज़्यादा डिपेंडेंट है दो तीन प्लेयर्स पे, जैसे क्रेग अरवाइन टॉप ऑर्डर में इंपॉर्टेंट है। क्रेग अरवाइन के साथ मुझे बहुत ही अच्छे जो इनके फ्यूचर दिखते हैं वेस्ले मधेवीरे। Then present जो है भाई Sikandar Raza, man in form इस वर्ल्ड कप में आप कह सकते हो, सिकंदर रजा ने इंप्रेस बहुत किया है। सॉन विलियम्स बढ़िया है, इस वर्ल्ड कप में इंप्रेस नहीं किया, अदरवाइज मेरे लिए ये हमेशा से एक इंपॉर्टेंट प्लेयर रहते हैं। जिम्बाब्वे का जब आप फुल यहाँ पे देखोगे, इनके लास्ट मैच में स्टार्ट अच्छी हुई थी लेकिन दोनों प्लेयर आउट हो गए थे जल्दी। मिल्टन शुम्बा है, सॉन विलियम्स ने इकतीस किए, सिकंदर रजा नौ, तो विलियम्स के रन काफ़ी इंपॉर्टेंट साबित हुए लास्ट मैच में। रेगुलर स्कोरिंग आप देख सकते हो सिकंदर रजा से आई है बयासी चालीस, बाकी के मैचेस में उन्होंने विकेट निकाल लिए। यहाँ पे देखो चार मैच में चा, हर मैच में चार ओवर किए हैं, आठ विकेट हैं। मुजरबानी ने हर मैच में चार ओवर किए हैं, सात विकेट है। मुजरबानी का एक आधा ओवर डेथ में भी आता है। बाकी रिचर्ड नगारवा चार विकेट है, ये भी चार ओवर करते हैं, हर मैच में किए हैं। सोन विलियम्स कंट्रीब्यूट करते हैं, ब्रैड इवेंस ने जिस मैच में खेला चार ओवर डाले, विकेट भी लेके गए। ल्यूक योंगवे कंट्रीब्यूट कर देते हैं एक आधा ओवर, वेस्ले मधेवीरे और रियान बर्ल कर सकते हैं। बेसिकली इनके जो चार ओवर हैं सिकंदर रजा करते हैं, ब्लेजिंग मुजरबानी करते हैं, नगारवा करते हैं और ब्रैड इवेंस करेंगे। ठीक है, ये सोलह ओवर आपके लिए निकल गए, बाकी के ओवर डिवाइड होंगे चार बाकी के बॉलर्स में।
इनके वार्म अप में Madhevere 42, Ervine 24, Regis Chakabva 20, Milton Shumba 32। Bowling में तो भाई ज़्यादा ही प्लेयर से इन्होंने बॉलिंग करवा ली थी। वार्म अप में ना आप जितने मर्जी प्लेयर यूज़ कर सकते हो, वही इन्होंने किया था। जिम्बाब्वे के अब आप दोस्तों देख रहे हो फुल स्टैट्स प्लस इन्फो, इनमें हर एक प्लेयर का रिकॉर्ड देखने के बाद आप इजीली कह सकते हो these three have to perform for Zimbabwe. इनमें इन्हीं तीनों की आपको आपको काफ़ी इंपॉर्टेंट परफॉर्मेंस दिखेगी। स्पेशली मुझे लगता है स्किल वाइज वेस्ले मधेवीरे इनके फ्यूचर है, मैं पहले बोल चुका हूँ। सिकंदर रजा प्रेजेंट है, विलियम्स कह सकते हो पास्ट में बेस्ट परफॉर्मेंसेज दे चुके हैं बट करंटली भी दे सकते हैं। बल्लेबाजी में क्रेग अरवाइन और रियान बर्ल इंपॉर्टेंट है। रेगिस चकाबवा का इस वर्ल्ड कप परफॉर्मेंस नहीं आया, लेकिन बॉलिंग में भाई Blessing Muzarabani has been good और Ngarava has been good. Brad Evans का तो मैं बहुत बड़ा फैन हूँ, मुझे लगता है कि काफ़ी अच्छे बॉलर हैं, अंडर यूटिलाइज्ड हैं, ठीक है। अब हम देखेंगे मैचअप्स, ठीक है। पहले बांग्लादेश के बल्लेबाज जिम्बाब्वे के बॉलर्स के आगे। नजमुल हुसैन शंतो का रिकॉर्ड जनरली अच्छा रहा है, लेकिन ल्यूक योंगवे ने इनको आउट किया और सॉन विलियम्स ने आउट किया है। इंटरेस्टिंग, क्योंकि normally left hand batsman left arm orthodox को संभाल लेता है, लेकिन विलियम्स ने आउट किया है और ल्यूक योंगवे ने। सौम्य सरकार का देखोगे ब्लेसिंग मुजरबानी के आगे एक बार विकेट है और ल्यूक योंगवे पे विकेट है। हालांकि आपको ध्यान देना होगा सौम्य सरकार का जिम्बाब्वे के आगे काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस आया है हेड टू हेड में। लिटन दास विलियम्स के आगे एक बार, सिकंदर रजा के आगे एक बार और तेंदई चतारा के आगे एक बार आउट हैं। शाकिब अल हसन एक बार वेलिंगटन मसाकाद्जा के आगे, एक बार तेंदई चतारा, एक बार ल्यूक योंगवे, एक बार रियान बर्ल। हालांकि ल्यूक योंगवे को रन भी बहुत मारे इन्होंने। आफिफ भी एक बार ल्यूक योंगवे के आगे, मसाकाद्जा के आगे, तेंदई चतारा के आगे, just like Shakib Al Hasan. Then दोस्तों मैं आपको लेके चलूंगा मुसद्दिक हुसैन जो रजा, ब्रैड इवेंस और नगारवा पे आउट है। इंटरेस्टिंग, ब्रैड इवेंस की इकलौती गेंद पे आउट है, ठीक है। नूरुल हसन सिकंदर रजा पे आउट हुए हैं, छतरा पे आउट हुए हैं, ठीक है। अब जिम्बाब्वे के बल्लेबाज देखते हैं बांग्लादेश के बॉलर्स के आगे। वेस्ले मधेवीरे दो बार आउट हुए हैं शाकिब अल हसन पे, बिग मैचअप, क्योंकि ये मैचअप आपको देखने को मिलने ही वाला है। देन यहाँ पे आपको बता दूं शोरीफुल के आगे भी एक बार आउट हुए हैं, मुस्तफिजुर के आगे एक बार आउट हुए हैं, मुसद्दिक हुसैन के आगे एक बार आउट हुए हैं। क्रेग अरवाइन मुस्तफिजुर रहमान पे दो बार आउट है, मुसद्दिक हुसैन पे दो बार आउट है, मेहंदी हसन पे एक बार, आफिफ हुसैन पे एक बार। मिल्टन शुम्बा मुस्तफिजुर रहमान पे एक बार हुए हैं, सोन विलियम्स मुसद्दिक हुसैन पे तीन बार, मुस्तफिजुर रहमान पे एक बार। तो भाई यहाँ पे सोन विलियम्स के लिए जो कि एक लेफ्ट हैंड बैट्समैन है, मुसद्दिक हुसैन काफ़ी ज़्यादा तंग किए हैं। Left hand batsman versus right arm off spinner का मैचअप आपको देखने को मिल गया। सिकंदर, इनके पास भी ना जिम्बाब्वे पास बहुत लेफ्ट हैंडर है, तो ऑफ स्पिनर की गेम आएगी क्योंकि सोन विलियम्स भी है, क्रेग अरवाइन भी है एंड एक आधा और भी है, I guess Milton Shumba, right, तो वो भी आपको लेफ्ट हैंडेड दिखेंगे। बाकी मुस्तफिजुर रहमान ने सिकंदर रजा को तीन बार आउट किया है, शाकिब ने दो बार, सौम्य सरकार ने एक बार दो गेंदों में। सो इनको भी भैया शाकिब तंग कर रहे हैं। मेरे को लगता है शाकिब एक्चुअली सिकंदर रजा के लिए प्रॉपर मैचअप है, राइट हैंड बैट्समैन के आगे लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स, और लेफ्ट हैंड बैट्समैन के आगे कौन आता है, ऑफ स्पिनर, तो भैया शाकिब के आगे रजा आएंगे। ये एक दूसरे को ही आउट कर सकते हैं और हो सकता है दोनों ही कर दें क्योंकि दोनों ही मेन खिलाड़ी हैं, इन्हीं के ऊपर गेम है। रेगिस चकाबवा शाकिब के आगे दो बार, मुस्तफिजुर रहमान पे दो बार, रायन बल मुसदिक पे एक बार, सौम्य सरकार पे एक बार। दोस्तों जब आप विकेट कीपिंग सिलेक्शन में आएंगे, लिटन दास, रकीज चकाबा, नूरुल हसन, मंदाते, कजूजू पाएंगे, लेकिन इनमें एकमात्र खिलाड़ी जो मैं टीम में लेकर चल रहा हूँ वो है लिटन दास। अब आप चकाबा को भी ले सकते हो, लास्ट मैच में ओपनिंग नहीं है, हालांकि ओपनिंग भी आते हैं, ज़्यादातर आए हैं इस टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में और विकेट कीपिंग भी देते हैं, लेकिन लिटन दास इनमें अनडाउटफुली सबसे बेहतर बल्लेबाज हैं। चाहे विकेट कीपिंग नूरुल हसन करेंगे और लिटन दास विकेट कीपिंग नहीं करेंगे, बट मैं उनके साथ गया हूँ उनकी बल्लेबाजी एंड उनके रन्स के पोटेंशियल देखते हुए। सो ये आप अगर विकेट कीपर चाहते हो तो आप किसी और साथ जा सकते हो, बट सेफ कॉल भी लिटन दास ही मुझे दिख रहे हैं और बनते भी हैं। बल्लेबाजी में आपके पास बहुत विकल्प है दोस्तों। अब ना वेस्ले मधेवीरे को डाल दिया है इन्होंने बल्लेबाजी सेक्शन में और लास्ट मैच में इन्होंने करी है ओपनिंग ही। इस सुपर टैलेंटेड प्लेयर, छोटे प्लेयर नहीं है ये, सुपर टैलेंटेड है। लेकिन so is Soumya Sarkar, Afif Hossain and Craig Ervine, इन तीन, इन चारों में तीन कोई बल्लेबाज सिलेक्ट करना। अगर आप बल्लेबाजी क्रम से चलोगे आप चुपचाप ये तीन ले लोगे, बट अगर आपने 2022 में बांग्लादेश की क्रिकेट देखी है ना, उनकी हर गेम अफीफ हुसैन पे अटकती है। जहां उनका 140 प्लस स्कोर गया है ना, हमेशा 40 रन तो रहे हैं अफीफ हुसैन के, प्लस लास्ट मैच में ओवर भी किया, विकेट भी। So I am actually inclined toward Zimbabwe की टीम के प्लेयर, यानी कि वेस्ले मधेवीरे की तरफ, अफीफ की तरफ, अरवाइन की तरफ। बट सौम्य सरकार का ना रिकॉर्ड बहुत तगड़ा है और पहले मैच में इनके तीन ओवर, दूसरे मैच में भले ही ओवर नहीं था, तो यहाँ पे प्रॉब्लम है। अगर तो मेहंदी हसन मिराज खेलते हैं तो मैं शायद इन पे इतना ध्यान ना दूं, अदरवाइज मुझे सौम्य सरकार को टीम में रखना पड़ेगा क्योंकि फिर उनके ओवर आ जाएंगे। तो यहाँ मैंने अरवाइन, हुसैन, मधेवीरे को तो रखा है, विकेट कीपिंग में मैंने लिटन दास को रखा है। आगे मैं चल रहा हूँ मिल्टन शुम्बा पे, लेफ्ट हैंड प्लेयर है, अटैकिंग प्लेयर, लेकिन मैं नहीं लूँगा टीम में। नजमुल हुसैन शंतो ओपनर है, लेकिन मैं टीम में नहीं लूँगा, इनको आप गेम चेंजर के तौर पर ट्राई कर सकते हो। रियान बल है, कुछ ओवर भी डालते हैं, लोअर ऑर्डर में अच्छे बल्लेबाज है, मुझे रिलायबल लगते हैं, हालांकि मैं टीम में नहीं ले पाऊंगा क्योंकि भाई मेरे को आगे प्लेयर लेने हैं। शब्बीर रहमान भैया बहुत दुखी हैं क्योंकि मौका नहीं मिल रहा। यासिर अली चौधरी खुद खुश तो बहुत है, मौका भी मिला लेकिन कुछ खास किया नहीं, लास्ट मैच में बाहर भी हुए। बाकी मरुमानी, काया, मुनियोंगा, इनको भी मैं ध्यान नहीं दूंगा, कोई खेलता भी है तो भी नहीं। इनोसेंट काया अभी बहुत शरीफ है, इतने इनोसेंट कि इनको टीम मौका ही नहीं दे रही, कह रही है पहले तुम इनोसेंट मत बनो इतने, ठीक है, क्योंकि इनोसेंट लोग को पता है आपको खा लेते हैं आजकल यार, मेरे साथ भी बहुत होता है फैंटेसी की यहाँ पे फील्ड में। चलिए भैया अब रोएंगे किसी और दिन, लेकिन आज हम करते हैं टीम। ऑलराउंडर डिपार्टमेंट में ना ये जो तीन खिलाड़ी हैं सब स्पिन करते हैं, सब बढ़िया बल्लेबाजी। सिमिलरली मेहंदी हसन मिराज, पीयूष भाई मोसद्देक हुसैन भी तो करते हैं स्पिन, हाँ लास्ट मैच में दो ओवर भी डाले, बल्लेबाजी में मेहंदी हसन मिराज से बेहतर है, लेकिन मेहंदी हसन मिराज वो प्लेयर हैं जिन्होंने मुझे फैंटेसी में बहुत जिताया है, मुझे बहुत पसंद है, तो मैं लेकर ही चलता हूँ। ये चारों प्लेयर में से आपको बता दूं कि चारों में ना पोटेंशियल है एक दिन में ही आपको सौ पॉइंट देने की, ऐसे प्लेयर हैं ये। मेहंदी हसन मिराज ना मुझे लगता है पता नहीं क्या दिक्कत है यार, बांग्लादेश वाले इनको ना बॉलिंग देते हैं, खिलाते हैं तो इनको अच्छे से मौका नहीं देते, मेरे हिसाब से तो ये मेन प्लेयर हैं। तो अगर इनको बांग्लादेश खिला रही है तो मैं लेके चलूँगा, आप ड्रॉप कर सकते हो, और नहीं खिला रही तो फिर मोसद्देक हुसैन को ले लेना या फिर सौम्या को ले लेना। सौम्या सीधा सीधा फिर आपके लिए ऑलराउंडर भी बन सकते हैं, बाकी सिचुएशन पे डिपेंड करेगा। सिकंदर को मैं लेके चला हूँ, कैप्टनसी ऑप्शन है, इस वर्ल्ड कप में रन्स भी किए हैं, बॉलिंग से भी आपको पाकिस्तान के सामने तीन विकेट क्रूशल टाइम पे निकाल के दी, शाकिब आपको पता है बड़े प्लेयर हैं, आईपीएल में खेल चुके हैं, high experience T twenty player. Sean Williams का नाम बोलता है जिम्बाब्वे क्रिकेट में जब जब इंपॉर्टेंट प्लेयर्स की गिनती होती है, Brendan Taylor, Sean Williams, Tatenda Taibu, Heath Streak, Grant Flower, Andy Flower, ये छः नाम हमेशा आएंगे और इसमें मैं हमेशा सॉन विलियम्स को इंपॉर्टेंट गिनता हूँ। और मेहंदी हसन मिराज रिसेंटली मुझे लगता है अंडर यूटिलाइज्ड बड़े प्लेयर हैं। मुसद्दिक हुसैन को आप डेफिनेटली ले सकते हो, खराब ऑप्शन नहीं है, बल्ले से काफ़ी कंसिस्टेंट है, हालांकि लास्ट मैच में जीरो पे आउट हुए। Now bowling में आप पास विकल्प बहुत हैं और आप पास अच्छे विकल्प हैं। मैं आपको नीचे से शुरुआत करके दे रहा हूँ। चिवंगा भैया खेलते हैं तो भी मैं ध्यान नहीं दूंगा। वेलिंगटन मस्काकाडजा बढ़िया बॉलर है, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स, बट मैं ध्यान नहीं दूंगा। विक्टर नायूची ध्यान नहीं दूंगा। शोरीफुल इस्लाम खेलते हैं तो मैं सोच सकता हूँ। मोहम्मद सैफुद्दीन खेलते हैं सोच सकता हूँ, ये अच्छे बॉलर्स हैं। नासुम अहमद अच्छे बॉलर हैं बट मैं ध्यान नहीं दूंगा क्योंकि लेफ्ट हैंडर बहुत है जिम्बाब्वे में। इबादत हुसैन पे भी मैं ध्यान नहीं दूंगा। ल्यूक योंगवे का हेड टू हेड रिकॉर्ड बहुत अच्छा है, लेकिन इनको इस वर्ल्ड कप में ओवरकम मिल रहे हैं। इनको आप बॉलिंग ऑलराउंडर के तौर पे देखो, हालांकि अभी इनसे बॉलिंग मजे से करवा नहीं रहे, लानी कि एक आधा ओवर ही करवा रहे हैं। रिचर्ड नगारवा ने हर मैच में आपको चार ओवर दिए हैं, तो ख़राब ऑप्शन नहीं है। मुस्तफ़ीज़ुर ने आपको हर मैच में चार ओवर दिए हैं, ख़राब ऑप्शन नहीं है। हस, यहाँ पे हसन महमूद अच्छे हैं। ब्रैड इवेंस मुझे बहुत पसंद है, लेकिन मैं अभी दो बॉलर तो जो लेना चाहूँगा, तस्किन और ब्लेजिंग मुजरबानी। ये दोनों ने आपको हर मैच में अभी तक चार ओवर दिए हैं, जब जब खेले हैं दोनों ने आपको विकेट्स भी दिए हैं। जिम्बाब्वे के बेस्ट बॉलर हैं ब्लेजिंग मुजरबानी और तस्किन अहमद बांग्लादेश के। Now if you want to go for a genuine bowler जो कि आपको डेथ में ओवर देगा, तो आप मुस्तफ़िजुर रहमान के लिए चले जाओ, जिनको भी काफ़ी ज़्यादा रिसेंट पास में विकेट नहीं मिली। लेकिन अगर आप गेम चेंजर चाहते हो और आप रिस्क लेना चाहते हो, अभी ये फिफ्टी परसेंट दिख रहा है लेकिन ये कम भी हो सकता है। ब्रैड इवेंस ना आपको can offer something with bat. मान लो कि दोनों ब्रैड इवेंस और मुस्तफ़िजुर को एक एक विकेट मिली, ब्रैड इवेंस ऐसा प्लेयर है जो आपको दस पंद्रह रन भी दे देगा, ठीक है। तो ये जो सिक्स सेवन डाउन के गेम चेंजर बन जाते हैं प्लेयर, क्योंकि अगर दोनों बॉलर ने बराबर विकेट ली तो ब्रैड इवेंस कुछ रन दे सकते हैं। सो ये रीज़न है कि ब्रैड इवेंस और मुस्तफ़िजुर में टफ कॉल है, बट मैंने टफ कॉल ही लिया। I have gone with the genuine death bowler Mustafizur Rahman. मन बहुत है ब्रैड इवेंस को लेने का, क्योंकि ही is someone जो मुझे बहुत पसंद है। इंडिया के सामने भी तीन विकेट निकाल गए थे। तो ये देख रहे हो आप दोस्तों मेरी टीम, इसमें मैंने हर आप देखोगे ऑलमोस्ट बैलेंस टीम रखी है और बैलेंस टीम मेरे कैप्टन वाइस कैप्टन है। इन्हीं दोनों को मेरी कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी जाएगी, इसके बाहर मैं नहीं जाऊंगा। हंड्रेड एंड फिफ्टी परसेंट, ये कौन सा परसेंट है? सौ परसेंट ही तो बात होती है, ये मेरा परसेंट है वन फिफ्टी परसेंट। इसके बाहर मेरी कप्तानी वाइस कप्तानी नहीं जाएगी। लेकिन मैं आपको बता दूं कप्तान कौन होगा या वाइस कप्तान कौन होगा, ये मैं बहुत सोच विचार कर रहा हूँ। फिलहाल फिलहाल फॉर्म को देखते हुए मेरी कैप्टनसी रज़ा पे है, वाइस कैप्टनसी शाकिब अल हसन पे, बट ये रिवर्स भी मैं कर सकता हूँ। मैं आपको फिर बता दूँ, ये मैं रिवर्स भी कर सकता हूँ। मेहंदी हसन मिराज नहीं खेले तो इनको मैं चेंज कर लूँगा, आप भी कर सकते हो, ठीक है। ये बनी मेरी टीम, इसमें एक बल्लेबाज, एक मेहंदी हसन मिराज, ब्रैड इवेंस को डाल सकते हो, ये चेंजेस आप कर सकते हो। कप्तानी वाइस कप्तान में आप रिवर्स कर सकते हो, शाकिब को कप्तान देके वीसी रजा को। उम्मीद करता हूँ वीडियो में आपको सीखने को मिला। लाइक और कमेंट जरूर करें, शेयर करें अपने दोस्तों से, सब्सक्राइब करके रखो यार cric11forecast पे, और टेलीग्राम का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ज्वाइन हो जाओ।